हेलो गाइस, आप सभी को PRITI का प्यार भरा नमस्कार। आज हम जो बेग बनाएँगे वो बेग हम डबल जिपर वाला बेग बनाएँगे। इस तरीके से ही हम ट्रिपल जिपर वाला भी बेग बना सकते हैं। तो पहले हम डबल जिपर वाला ये बेग बनाते हैं, तो उसके लिए मैंने फैब्रिक ले लिया है ट्वेंटी वन बाय सिक्सटीन इंच का। ट्वेंटी वन इंच है वो चौड़ाई है और सिक्सटीन इंच है वो हमारी लंबाई है। और अभी इसमें कॉर्नर पे हमें टू बाय टू का एक स्क्वायर बना लेना है, वो चारों कॉर्नर पे हमें बना लेना है। और हाँ, ये ट्वेंटी वन बाय सिक्सटीन इंच के हमें दो पीस सेम मेज़रमेंट के लिए हैं और उसे मैंने कपड़े और अस्तर डाल के क्विट कर लिया है। फिर दोनों को साथ में एक समान रखते हुए चारों कॉर्नर पे हम इसे मार्क कर लेंगे टू बाय टू का और फिर इसे कर लेंगे कट। ये देखिए, ये कट करके हो गया। अभी हम एक पार्ट ले लेंगे और उसमें बेल्ट लगाने के लिए पहले मार्क करेंगे। तो जो 21 इंच हमारी जो चौड़ाई है इसकी, वहाँ से हमें 6 इंच लेना है। साइड से अंदर की तरफ जाते हुए 6 इंच पे मार्क करना है इस तरह से। और जो आप ऊपर की साइड रखना चाहते हैं ना, उसे 3 इंच तक लेना है ये। और नीचे की तरफ हमें 6 इंच का पूरे में लाइन में लाइन कर लेनी है। यहाँ देखिए मैंने 6 इंच के किया और ये ऊपर की साइड रखेंगे तो यहाँ पे 3 इंच का डिस्टेंस छोड़ते हुए हम मार्क कर लेंगे ये लाइन पे इस तरह से। तो यहाँ पे हम बेल्ट लगाएँगे। फिर इस निशान को हम कर लेंगे इस तरह से डार्क, और जो दूसरा पीस है हमारे कपड़े का उसे ले लेंगे और इसके ऊपर हम रखेंगे उल्टा। दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ रहेगी और फिर इस तरह से हाथों से इसे प्रेस करेंगे और इसमें जो मार्क है वो उसमें छप के आएगा। देखिए अभी इसे सीधा करेंगे तो इस पे मार्क है ना लाइट लाइट दिखेगा, तो उसे हम डार्क कर लेंगे। ये इसलिए करते हैं कि हमें इस पे फिर से नाप ना लेना पड़े। अगर आप चाहे तो इसमें जैसे पहले पीस में हमने नाप लेके किया वैसा ही इसमें भी कर सकते हैं। अभी ऊपर का दिख नहीं रहा था तो ऊपर से हम 3 इंच का इस पर मार्क कर लेंगे। ये हो गया हमारा। अभी यहाँ पे जो 2 इंच का हमने डिस्टेंस रखा है ना कॉर्नर पे, उधर से लेके सामने तक हमें इसे कट कर लेना है। कट करके हो गए। अभी जो ऊपर का पीस छोटा पीस है ना वो हम लेंगे और इसे नाप लेंगे तो ये 16 इंच हो रहा है और तो हम 16 इंच की जिप ले लेंगे। जिप को उल्टा रखेंगे और यहाँ पे कर लेंगे स्टिच। ये स्टिच हो गया। अभी उल्टी तरफ कर लेंगे और यहाँ पे कर लेनी है टॉप स्टिच। जिप की किनारे के ऊपर मशीन चलाते हुए टॉप स्टिच कर लेनी है। टॉप स्टिच हो जाए बाद में उल्टा ही रख के फोल्ड करेंगे और सीधी तरफ हम सेंटर का मार्क कर लेंगे जिप में, और उसके बाद ये वाला जो पीस है उसमें सेंटर का मार्क कर लेंगे। दोनों का सेंटर मार्क इस तरह से मिलाते हुए हमें जिप को अटैच कर लेना है और साथ ही साथ टॉप स्टिच भी कर लेनी है। ये देखिए टॉप स्टिच हो गई, साइड के कॉर्नर है, थोड़े ऊपर की साइड रहेंगे तो आपको ऐसे ही रखने हैं और बाद में रनर ऐड कर लेना है। रनर ऐड हो गया तो अभी बेल्ट ले लेंगे। ये देखिए मैंने बेल्ट पहले से ही कपड़े का बना के रेडी रखा है, आप चाहे तो रेडीमेड बेल्ट भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये मैंने 22 इंच की लंबाई वाला बेल्ट लिया है तो यहाँ पे इस तरह से रखना है, नीचे की तरफ से ऊपर की तरफ जाते हुए हमें स्टिच करना है और दूसरा बेल्ट भी इसी तरह से, और ध्यान रखना है कि बेल्ट में बीच में मोड़ ना आ जाए और दूसरा बेल्ट हम इसमें स्टिच करेंगे। तो ये देखिए दोनों बेल्ट हमारे अटैच हो गए। अभी पॉकेट बनाने के लिए हम यहाँ पे पीस को उल्टे साइड सेंटर का मार्क करेंगे, जिसमें हमने जिप लगाई है ना वो पीस में हमें ये सेंटर का मार्क करना है बीच में। अगर आप थ्री जिपर बनाते हो तो दूसरे पीस में सेम इसी तरह से ही हमें करना है। तो ये हमारा थ्री जिपर पॉकेट बन जाएगा। अभी ये देखिए अंदर का ये अस्तर का कपड़ा लिया है 18 बाय 14 इंच का, 14 इंच इसकी लंबाई है और 18 इंच इसकी चौड़ाई है। और अभी यहाँ पे बीच में 18 इंच है, वहाँ से फोल्ड करते हुए हम इसका सेंटर मार्क निकालेंगे और फिर जो नीचे से हमने टू इंच का कट किया है ना वहाँ पे वहाँ तक हमें इसे रखना है और आधा इंच अंदर की साइड फोल्ड करके यहाँ पे पिन अप कर लेंगे, सेंटर को भी मैच करना है। और यहाँ पे ऊपर की साइड भी हम इस तरह से रखेंगे, सेंटर का मार्क मैच करेंगे और पिन अप कर लेंगे। थोड़ा एक्स्ट्रा आएगा फिर उसे बाद में कट कर लेना। यहाँ पे अभी इसे इस तरह से रखेंगे और स्टिच करते जाएँगे, आधा आधा इंच अंदर की साइड फोल्ड करेंगे और स्टिच करके इसे कवर कर लेंगे। जो हमने टू बाय टू इंच के कॉर्नर कट किए ना उसके सेंटर में ही लाइन में सिलाई आनी चाहिए इस तरह से। ये देखिए ये हमारा पॉकेट बनके हो गया रेडी। चारों साइड मैंने सिलाई करके इसे स्टिच कर लिया। तीन साइड आधा आधा इंच अंदर की साइड फोल्ड करना है और ऊपर की साइड का जो सिलाई करके एक्स्ट्रा बचता है उसे कट कर लेना है। और अभी मैंने 16 इंच की जिप ले ली, जिप को यहाँ पे स्टिच कर लिया और साथ ही साथ टॉप स्टिच भी कर ली। और अभी इसका जो दूसरा पार्ट है उसे हम यहाँ पे अटैच करेंगे। तो ये देखिए ऊपर की साइड जो आती है ना वहाँ पे हमें इसे इस तरह से रखना है, साथ में स्टिच करके टॉप स्टिच भी कर लेनी है। ये दोनों हो गए। इसमें आप ध्यान रखिए उल्टा सुल्टा ना आ जाए, नीचे का पार्ट है वो ऊपर की साइड ना आ जाए। स्टिच करने के टाइम हमें ये ध्यान रखना है। बेल्ट देख के हमें पता चलेगा ये ऊपर की साइड है और ये नीचे की साइड है। और यहाँ पे अभी उल्टा रख के पूरा बैग तीनों साइड हमें कर लेनी है पैक। ये देखिए यहाँ पे सिलाई लगा के मैंने तीनों साइड पैक कर ली। अभी इसे कवर कर लेंगे। तो ये दो इंच का मैंने फैब्रिक लिया है, उसे दोनों साइड से आधा आधा इंच अंदर की साइड फोल्ड करेंगे और इस तरह से इसे करके तीनों साइड कवर करके इसे रेडी करेंगे। ये देखिए ये कवर करके तीनों साइड हमारी हो गई। अभी ये जो कॉर्नर है उसे इस तरह से पकड़ते जाएँगे और स्टिच करते जाएँगे। बारी बारी हमें ये कॉर्नर इस तरह से पकड़ना है और स्टिच करना है। और यहाँ पे जिप है ना, वहाँ पे जो जोड़ है वो और जिप दोनों को मैच करना है और फिर स्टिच करना है। ये देखिए ये जिप और जो जोड़ लगाया है वो दोनों मैच होके हमें स्टिच करना है तो हमारा बैग परफेक्ट बनेगा। ये देखिए स्टिच करके हो गया और मैंने कवर भी कर लिया इसे। अब हम बैग को कर लेंगे सीधा, जिप को ओपन करके हमें ये बैग कर लेना है सीधा। सीधा करने के टाइम कॉर्नर सब अच्छी तरह से बाहर की तरफ निकाल लेने हैं। बाद में हमारा ये जो बैग है बन के हो जाएगा रेडी। ये देखिए ये बैग हमारा बन के रेडी हो गया। ये देखिए टू जिपर, ऐसे ही हम सेम थ्री जिपर वाला बैग भी बना सकते हैं। तो यही मेथड आपको करनी है। मैंने दो जिप लगाई, आप चाहे तो तीन जिप वाला भी बना सकते हैं। तो एक बड़ा सा पॉकेट अंदर की साइड है और साइड का भी काफ़ी बड़ा पॉकेट बना है हमारा इस तरह से। और ये देखिए मैंने इसमें मेरे कपड़े सब भर के ले लिए, तो काफ़ी अच्छी फिनिशिंग के साथ ये हमारा बैग इस तरह से बन के रेडी होता है। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, कैसा बनता है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर कुछ समझ में नहीं आए तो भी कमेंट कीजिएगा, मैं बन सकेगा तो आपको कमेंट में ही जवाब दे दूँगी। तो और इसका फाइनल मेजरमेंट है, चौड़ाई में ये फोर्टीन इंच है, हाइट इसकी टेन पॉइंट फाइव इंच है, बेस और ऊपर की साइड इसकी फाइव इंच है, मतलब साइड चौड़ाई इसकी फाइव इंच है, पूरा राउंड में ये फाइव इंच है। ये हमारा स्क्वायर एक बैग बना है। तो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलो ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत, जय हिंद।